हरियाणा के खेल मंत्री संदीप सिंह छेड़छाड़ मामला। कोच का आरोप, सुरक्षाकर्मियों ने खाने में कुछ गलत दिया, मेरे साथ बाहर भी नहीं जाते, ऐसी सुरक्षा वापस लें। मंत्री पर यौन शोषण का आरोप लगाने वाली कोच की तबीयत बिगड़ी तो डीजीपी को लिखा पत्र। राज्य मंत्री संदीप सिंह पर यौन शोषण का आरोप लगाने वाली जूनियर महिला कोच ने डीजीपी पीके अग्रवाल को पत्र लिखा है। इसमें सुरक्षा वापस लेने को कहा गया है। कोच ने पत्र में आरोप लगाया है, सुरक्षा गार्डों ने मुझे खाने में कुछ गलत पदार्थ दिया है। डॉक्टरों के अनुसार कुछ जहरीला पदार्थ खाए जाने का संदेह है। सुरक्षाकर्मी मेरे साथ बाहर भी नहीं जाते हैं, घर में नौकरों से झगड़ा करते हैं। ऐसी सुरक्षा नहीं चाहिए जो मेरी सुरक्षा ही न कर सके। सुरक्षाकर्मियों की वजह से मेरी प्राइवेसी भी नहीं रहती, इसलिए सुरक्षा को तत्काल हटाया जाए। महिला कोच चंडीगढ़ के सेक्टर बत्तीस स्थित अस्पताल में भर्ती हैं। दो दिन के बाद रिपोर्ट आने पर पता चलेगा कि किन कारणों से तबीयत बिगड़ी। महिला कोच के साथ रहने वाली उनकी बहन की भी तबीयत खराब है। कोच ने चंडीगढ़ पुलिस को भी पत्र लिखी मामले में जल्द कार्रवाई करने की मांग की गई है। कोच के पिता बोले, अब सिर्फ न्यायपालिका से उम्मीद। महिला कोच के पिता ने कहा कि सिक्योरिटी सरकार की है। दोनों बेटियों की तबीयत तीन दिन से खराब है। चंडीगढ़ के अस्पताल और पीजीआई में भी इलाज कराया है। जब एक पूर्व मुख्यमंत्री ने विधानसभा में संदीप सिंह के इस्तीफे की मांग की तो उस पर मुख्यमंत्री ने जिस हठधर्मिता से जवाब दिया वह अमर्यादित भाषा है। अब हमें न्याय की उम्मीद केवल न्यायपालिका से है। संदीप सिंह अपनी पावर का उपयोग और दुरुपयोग कर सकते हैं। दुष्कर्म के प्रयास की धारा क्यों नहीं जोड़ी गई, कोच ने कहा। महिला जूनियर कोच ने चंडीगढ़ पुलिस की डीएसपी एवं एसआईटी हेड डीएसपी पलक गोयल को भी पत्र लिखा है। उन्होंने कहा है कि दुष्कर्म के प्रयास की धारा क्यों नहीं जोड़ी गई। haryanapolice की एसआईटी मुझे बदनाम करने के लिए स्कूल, कॉलेज टीचर्स व जानकारों से पूछताछ कर रही है। मेरे खिलाफ स्टेटमेंट देने को कहा जा रहा है। मुझ पर बार बार दबाव बनाया जा रहा है कि मंत्री के खिलाफ शिकायत वापस ले लूं।